दोस्तो पिछली वीडियो में मैंने आपसे एक कोशन पूछा था कि एक ऐसा जानवर का नाम बताओ जो कूद नहीं सकता उस जानवर का नाम है हाथी दोस्तों मैं हर फैक्ट की वीडियो में लास्ट में एक कोशन पूशता हूँ जिसका जवाब मैं अगली वीडियो में देता हूँ तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों क्या आपको पता है कि जब हमें पैसिने आते हैं हमारे शरीर से दुरगंद उत्पर्ण करने वाले जीवानों गर्म और नम वातावरण में तेजी से बढ़ते हैं तो इसलिए पषिजिने के आने के साथ साथ ही गंध भी आने लगती है फैक्ट नमर् नाइटीन बिल्लियों को दूद पिलाना उसके साथ के लिए बहुत हानिकारक होता है क्योंकि दूद में लेक्टोजन होता है और बिल्लिया लेक्टोजन नहीं पचा पाती फैक्ट नमर् एटीन दोस्तो मचर सबसे याधा ओबलड ग्रूप वालों को पसंद करते हैं एक्चुल में मचर सेंस कर पाते हैं कि इंसान का बलड ग्रूप क्या है और अगर उसे कोई ओ बलड ग्रूप वाला मिल जाते हैं तो मचर सबसे पहले उसी की पास ही आता है फैक्ट नमर् सेवेंटीन एवेंजर्स इंड गेम दुनिया की सबसे याधा कमाई करने वाली मूवी है इस मूवी ने अफ़तार मूवी का भी रिकॉर्ड तोड दिया जबकि अफ़तार मूवी का रिकॉर्ड आठ साल तर कोई नहीं तोड पाया फैक्ट नमर् सिक्टीन एक स्टेडी के हिसाब से काटून आपके दिमाग के स्ट्रेस के केमिकल को रिड्यूस करता है पर एक्जांपल आप ये वाली पिक्चर देखो और आप ये वाली काटून वाली आपको ज़्यादा क्यूट लग रही होगी फैक्ट नमर् फॉर्टीन दोस्तो यूके में अगर आप अपना सौवा जनम दिन मनाते हो तो आपको महरानी की तरफ से एक काड़ मिलता है और ये काड़ हर व्यक्ति को मिलता है जिसने अपना सौवा जनम दिन मनाया हो फैक्ट नमर् थैटीन बाड़ा करोड से भी ज्यादा का electricity का बिल आया जबकि उसके घर एक fan और एक bulb जलता था और बाद में जब investigation की गई तब ये पता चला कि ये एक technical fault था Fact No.11 जब एक मदुमक्खी अपना punk फरफराती है तो आपने notice किया होगा कि उसमेंजे एक आवाज आती है Something ऐसी कुछ आवाज आती है तो वो आवाज obviously उसके punk में से आती है पर दोस्तो क्या आपको पता है कि मदुमक्खी एक second में 160 times अपना punk फरफराती है Fact No.10 गनेश सुबरमनियम ने कमाल कर दिया है दोस्तो गनेश ने दुनिया का सबसे छोटा लोक यानि कि ताला बनाया है इस ताले की हाइट है 3 mm और इसका वेट है 41 mg Fact No.9 दोस्तो जापन में रात के 12 बज़े के बाद night club में डांस करना illegal है 12 बज़े के बाद वहाँ की police हर समय नजर रखती है कि कोई club खुला तो नहीं है Fact No.8 दोस्तो नौर्थ पोरिया के citizen को यानि कि वहाँ के निवासियों को 28 में से किसी एक approved haircut में से एक को चुनना होता है अगर व्यक्ति ने अपनी मर्जी के हिसाब से haircut करवा लिया तो उसे jail में डाल दिया जाता है Fact No.7 आपने online shopping तो की होगी और आपको shipment के बार में भी पता होगा shipment मतलब कुछ आ रहा है गाड़ी से या फिर tempo से मतलब गाड़ी से on road कुछ आ रहा है उसे हम shipment कहते हैं पर जब कोई चीज समुदर से आती है shipment तब उसे हम cargo कहते हैं मतलब कि जब कोई delivery का सामान कार से आता है तो उसे हम shipment कहते हैं और जब कोई समान ship से आता है तो उसे हम cargo कहते हैं कार से आने वाले समान को हम shipment कहते हैं और ship से आने वाले समान को हम cargo कहते हैं है ना दोस्तो अजीब सा fact Fact No.6 दोस्तो चाइना एक बहुती अजीब देश है और चाइना एक बहुती अजीब सा मिशन प्लैन कर रहा है जो सडकों पे स्ट्रीड लाइट होती है ना चाइना उसे रिप्लेस कर रहा है रिप्लेस करके आसमान में एक बड़ा सा लाइट लगा रहा है बिल्कुल एक मून की तरह एक आर्टिविशल मून और ये आर्टिविशल मून पूरे शहर को लाइट देगा किसी ने स्वामी विवेक अनंजी से पूछा कि अगर भगवान हर जगा होते हैं तो मंदिर मस्जित ये सब क्यों तब स्वामी जी ने जवाब दिया हवा भी हर जगा होती है पर उसे हम फील पंके के नीचे बैठ कर ही करते हैं आपको ये पता तो होगा कि धरती में एक साइट दिन होती है तब दूसरी साइट रात होती है मतलब कि अगर इंडिया में दिन है तब अमेरिका में रात है अगर अमेरिका में दिन है तो इंडिया में रात है पर दोस्तों क्या आपको पता है कि दुनिया को दिन और रात मे सेपरेट करने वारी लाइन को क्या कहते है उस लाइन को टर्मिनेटर कहते है और इसी जगे को हम शाम भी कहते है फैक्ट नमर थ्री यूएस में एक डेथ वैली नाम का रोड है ये रोड 200 किलोमेटर तक बिल्कुल सीधा है और ये रोड दुनिया के सबसे सुनसान रोड में से एक माना जाता है फैक्ट नमर टू एक स्टेडी के हिसाब से सराप पीने के बाद जब लोग नशे में होते हैं तब उनके मूँ से जो निकलता है वो 90% तक टूगी होता है फैक्ट नमर वन क्या आपको पता है कि नासा में 10 में से 4 सैंटीस इंडियन होते हैं